साध संगत जी, प्यार से कहना Dhan nirankar ji, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। साध संगत जी, कल दीपावली का त्योहार है, तो आप सभी को दीपावली की हार्दिक शुभकामनाएं। इस दिवाली खुश रहिएगा और खुशियाँ बांटिएगा, हर तरफ खुशियों के दीप जलाइएगा। चलिए आज की सुंदर सी साखी सुनते हैं। साध संगत जी, एक घर में सास ने अपनी बहू से कहा कि बहू, बाथरूम में दो दिन से तुम्हारे कपड़े पड़े हैं, उन्हें धोकर फैला देना। सास सुनैना ने आंगन में झाड़ू लगाते हुए कहा। बहू ने तेज आवाज में जवाब दिया कि अच्छा फैला दूंगी, आप तो मेरे पीछे ही पड़ जाती हो। सास ने अपनी बहू से कहा कि इसमें चिल्लाने की क्या बात है। बहू ने कहा कि चिल्लाने की बात क्यों नहीं है, कपड़े मेरे हैं, फट जाएंगे तो मैं आपसे मांगने नहीं आऊंगी। जिसने मेरा हाथ पकड़ा है वो मुझे खरीद कर भी दिलवा देगा। साध संगत जी, बहू अपने कमरे से बोलती हुई बाहर निकली और तेज कदमों में चलती हुई बाथरूम में चली गई और अपना सारा गुस्सा उन बेजान कपड़ों पर उतारती हुई बोलती जा रही थी कि अब इस घर में रहना मुश्किल हो गया है, मेरा थोड़ी देर आराम करना भी किसी को अच्छा नहीं लगता। इस घर के लोग चाहते हैं कि मैं नौकरानी बनकर सारे मकान की सफाई करूं, सबकी सेवा करूं, जैसे मेरा शरीर हाड़ मांस का नहीं पत्थर का है। अपने इकलौते बेटे अखिलेश के लिए सुनैना ने बहुत सी लड़कियों को देखा था और देखने के बाद उन्होंने रितु का चुनाव किया था। दूध की तरह गोरी और बीकॉम तक पढ़ी हुई सुंदर रितु को देखते ही सुनैना उन पर मोहित हो गई थी और घर आते ही सुनैना ने घोषणा कर दी थी कि मेरी बहू बनेगी तो रितु ही बनेगी, नहीं तो अखिलेश कुंवारा ही रह जाएगा। इस तरह से सुनैना ने दो साल पहले अपने बेटे का विवाह रितु से कर दिया था। अब रितु अपने पूरे परिवार की लाडली थी, विशेषकर अपनी माँ की। इसीलिए वो थोड़ी ज़िद्दी, अहंकारी और स्वार्थी थी और उसके घर में उसकी माँ का शासन ही चलता था। बचपन से रितु को माँ ने यही पढ़ाया था कि ससुराल जाने के बाद जितनी जल्दी हो सके अपना अलग घर बना लेना, अगर संयुक्त परिवार में रहोगी तो सास ससुर की सेवा करनी पड़ेगी। साध संगत जी, वैसे तो सुनैना के परिवार में किसी चीज़ की कमी नहीं थी, पर रितु के परिवार के मुकाबले उनकी स्थिति थोड़ी सी कमज़ोर थी। सुनैना के पति राम अवतार एक कंपनी में हेड अकाउंटेंट थे। उनका वेतन कम था, पर उसी कम वेतन में उनकी पत्नी सुनैना ने अपने घर को बड़े ही सलीके से चलाया था और साथ ही अपने इकलौते बेटे अखिलेश को भी उन्होंने अच्छी शिक्षा दिलवाई थी। इस समय अखिलेश एक विदेशी कंपनी में प्रोजेक्ट मैनेजर के पद पर कार्य कर रहा था, जिसकी शाखाएं देश भर के बड़े-बड़े शहरों में थी।
संगत जी, अखिलेश को अक्सर अपनी कंपनी की अलग अलग जगह की शाखाओं का दौरा करना पड़ता था। अखिलेश जानता था कि कितनी कठिनाई से उसके माता पिता ने उसे अच्छी शिक्षा दिलवाई है, इसलिए उसका झुकाव हमेशा अपने माता पिता और अपने घर की ओर रहता था। अखिलेश अपने वेतन में से कुछ रितु को देकर बाकी पैसा अपनी मम्मी के हाथों में रख देता था। अब दो तीन महीने तो रितु ने यह देखकर सहन कर लिया। यहाँ की सारी स्थितियों की जानकारी रितु अपनी माँ को बताना नहीं भूलती थी। हर रात दिन भर की घटनाओं की जानकारी वो मायके में अपनी माँ को दिया करती थी और उसकी माँ उसे अपना गुरु मंत्र देना नहीं भूलती थी। करीब तीन महीने के बाद रितु ने पहले तो अपने पति पर शासन करना शुरू कर दिया, पर जब बात नहीं बनी तो उसने अपनी सास सुनैना से बात बात पर झगड़ा करना शुरू कर दिया। साध संगत जी, एक बार जो रितु का मुंह खुला तो उसने सुनैना की हर बात का जवाब ईंट का जवाब पत्थर की तरह देना शुरू कर दिया। अब तो घर में हर दिन सास बहू का झगड़ा होने लगा। जिस घर में रितु के आने से पहले जो शांति थी, अब वहाँ शांति का नामो निशान भी नहीं रहा। अब सुनैना की दोपहर घर से थोड़ी दूर एक कमरे में गरीब बच्चों को पढ़ाने में व्यतीत होने लगी। अब राम अवतार जी एक शांति प्रिय व्यक्ति होने के नाते दोनों को कुछ भी नहीं कहते थे। अब राम अवतार जी अपनी पत्नी सुनैना से बहुत प्यार करते थे, इसीलिए उन्होंने अपनी पत्नी को समझा दिया और वो बहू से बात भी नहीं करते थे। इसीलिए राम अवतार जी अपने ऑफिस से लेट आने लगे। अखिलेश की भी यही स्थिति थी। जिस माँ ने उसे मुसीबतें झेलकर पाला पोसा, पढ़ा लिखा कर उसे लायक बनाया कि वो इज्जत की रोटी कमा सके, उन माता पिता से वो कठोर बातें बोल ही नहीं सकता था। लेकिन अखिलेश की रितु के सामने कुछ भी बोलने की हिम्मत ही नहीं होती थी। उधर रितु दिन रात अखिलेश के कान भरने लगी कि अब वो इस घर में नहीं रहेगी, उसे या तो वो उसके मायके पहुंचा दे या दूसरा मकान किराए पर ले ले। एक शाम को जब अखिलेश ऑफिस से घर आया तो सीधे अपने कमरे में गया। रितु बहुत गुस्से में बैठी हुई थी। अखिलेश ने उससे पूछा कि क्या हुआ, आज फिर माँ से झगड़ा हुआ है क्या? रितु ने कहा कि और क्या, तुम्हारी माँ मुझसे प्यार से बात करती ही कब है। अब बहुत ही बुरी तरह से बोलते हुए रितु ने कहा और उसकी आंखों से आंसू बहने लगे। इसी के साथ दोपहर की सारी बात रितु ने अखिलेश को बताई। अब साथ संगत जी, अखिलेश ने फौरन अपना फैसला सुना दिया कि वो कल ही इस घर को छोड़ देगा।
ये बात सुनते ही रितु के आंसू कपूर की तरह उड़ गए। अब सोते जागते रात गुजर गई। सुबह जल्दी उठकर अखिलेश घर से निकल गया और करीब दो घंटे के बाद घर आकर माँ से बोला कि मैंने अपने और रितु के लिए अलग मकान देख लिया है, मैं दूसरे मकान में जा रहा हूँ। सुनैना ने कहा कि अपने पिता को तो आने दो, उनसे बात करके चले जाना। अखिलेश ने कहा कि नहीं माँ, अब मैं किसी का इंतज़ार नहीं कर सकता। हर दिन के झगड़े से अच्छा है कि हम अलग रहें। सुनैना ने अपने बेटे से कहा कि ठीक है, मैं तुम्हें नहीं रोकूंगी, क्योंकि अब तुम बच्चे नहीं रहे। जैसा तुम्हें ठीक लगे वैसा करो। तुम्हें जिस सामान की ज़रूरत हो वो तुम ले जा सकते हो। वैसे भी यह सब कुछ तुम्हारा ही है। कांपती हुई आवाज़ में अखिलेश से कहकर सुनैना ड्राइंग रूम में जाकर बैठ गई। उस समय सुनैना की आंखों में आंसू थे, जिन्हें वो अपने आंचल से बार बार पोंछ रही थी। थोड़ी देर के बाद बेटा अखिलेश जाकर एक छोटा सा ट्रक ले आया। साथ में दो मजदूर भी थे। मजदूरों ने सामान को ट्रक में चढ़ाना शुरू किया और आधे घंटे के बाद उसी ट्रक में दोनों पति पत्नी बैठकर चले गए। साथ संगत जी, सुनैना की हिम्मत नहीं हुई कि वो बाहर निकलकर उन दोनों को जाते हुए देखे। अब शाम को राम अवतार जी ऑफिस से आए, तब उन्होंने अपनी पत्नी से सारी जानकारी ली। उन्हें दुख तो बहुत हुआ, पर उन्होंने सोचा कि अच्छा ही हुआ, हर दिन घर में झगड़ा होता था, अब दोनों अलग अलग जगह रहेंगे तो शांति रहेगी। ये सोचकर राम अवतार जी चुप रहे और उस रात दोनों पति पत्नी ने खाना नहीं खाया। साध संगत जी, अखिलेश और रितु को घर छोड़े करीब एक वर्ष हो गया था। साध संगत जी, दिवाली के ठीक दस दिन के बाद ही अखिलेश और रितु ने घर छोड़ा था। अब इस साल दिवाली का त्योहार आया तो हर घर में धूमधाम से दिवाली की तैयारी शुरू हो गई। सभी घरों में दीप जलाए जा रहे थे, पर सुनैना और राम अवतार दोनों उदास बैठे अतीत की यादों में खोए हुए थे। उन दोनों के दिलों में त्योहार को लेकर कोई उत्साह नहीं था, ना ही कोई उमंग थी। दिवाली की शाम को सुनैना ने केवल एक दीप जलाकर आंगन में रख दिया। अब दिवाली के दो दिन के बाद राम अवतार जी को ऑफिस भेजकर सुनैना गरीब बच्चों को पढ़ाने चली गई और जब वो शाम को लौट रही थी तो रास्ते में उनकी मुलाकात एक अनजान औरत से हुई, जो सुनैना जी को जानती थी पर सुनैना जी उसे नहीं जानती थी। पहले तो उस स्त्री ने सुनैना जी को नमस्ते की और फिर बताया कि आपका बेटा अखिलेश और आपकी बहू रितु उसके मकान के पास ही रहती हैं। आज रितु की तबीयत ज़्यादा खराब है और उन दोनों के मकान मालिक ऑटो रिक्शा से रितु को अस्पताल लेकर गए हैं, क्योंकि आपका बेटा अखिलेश यहाँ नहीं है और आपकी बहू रितु बच्चे को जन्म देने वाली है। सुनैना ने जब उस औरत से पूछा कि रितु के मकान मालिक उसे कौन से अस्पताल लेकर गए हैं, तो उस औरत ने, उस स्त्री ने नर्सिंग होम का पता बता दिया।
अब सुनैना जल्दी से घर आई, एक बैग में कुछ ज़रूरी सामान रखा, अलमारी में जो भी पैसा था उसे लिया और घर को ताला लगाकर वो भी उसी नर्सिंग होम में चली गई जहां पर रितु को ले जाया गया था। वहां जाकर उन्हें पता लगा कि रितु का तो ऑपरेशन करना पड़ेगा और डॉक्टर रितु को ऑपरेशन थिएटर में लेकर गए थे। तभी एक नर्स ने आकर आवाज़ लगाई कि रितु के साथ कौन है। डॉक्टर एक फॉर्म पर साइन करने और ऑपरेशन की फीस जमा कराने के लिए बुला रही हैं। अब सुनैना ने नर्स से जब रितु के बारे में पूछा तब वहां पर रितु के मकान मालिक भी खड़े थे। मकान मालिक समझ गए कि ये स्त्री शायद अखिलेश की माँ है, रितु की सास है, तभी इतनी बेचैनी से पूछ रही है। मकान मालिक ने हाथ जोड़कर सुनैना को नमस्ते किया और उन्हें सारी बात बताई। सुनैना ने भी उन्हें बताया कि रितु उनकी बहू है। सुनैना उस नर्स के साथ डॉक्टर के कमरे में गई और डॉक्टर को नमस्ते करके उन्हें अपना परिचय दिया कि रितु उनकी बहू है और वो ऑपरेशन की फीस जमा कराने के लिए आई हैं। पहले तो डॉक्टर ने उनसे एक फार्म पर हस्ताक्षर करवाए, फिर ऑपरेशन के लिए पच्चीस हज़ार रुपये जमा कराने को कहा। सुनैना ने कहा कि डॉक्टर साहब, आप अभी दस हज़ार रुपये जमा कर लें, बाकी पैसा मैं अपने पति से फ़ोन करके मंगवा लेती हूँ। तब तक आप रितु का ऑपरेशन करें, क्योंकि मुझे किसी भी हालत में जच्चा और बच्चा स्वस्थ चाहिए। डॉक्टर ने कहा कि घबराने की ज़रूरत नहीं है, सब ठीक होगा। आप ये पैसा काउंटर पर जमा करा दें और रसीद प्राप्त कर लें, वहीं से आप अपने पति को फ़ोन भी कर दें। अब डॉक्टर के पास से आकर सुनैना ने काउंटर पर जाकर पैसा जमा कराया, रसीद ली और वहीं से राम अवतार जी को फ़ोन करके सारी बात बता दी। साथ ही ये भी कहा कि जल्दी से जल्दी पंद्रह हज़ार रुपये लेकर नर्सिंग होम में आ जाइए। करीब डेढ़ घंटे के बाद राम अवतार जी वहाँ पैसा लेकर पहुँच गए, लेकिन रितु के मम्मी पापा अभी तक अस्पताल नहीं आए थे। ऑपरेशन रूम के पास एक बेंच पर सुनैना के साथ बैठकर राम अवतार जी रितु के माँ और पिताजी का इंतज़ार कर रहे थे। थोड़ी देर के बाद एक नर्स सुनैना के पास आकर पूछने लगी कि रितु के साथ कौन आया है। सुनैना ने कहा कि मैं हूँ। नर्स ने कहा कि बधाई हो, लड़की हुई है, बच्ची और उसकी माँ दोनों स्वस्थ हैं। फिर थोड़ी देर के बाद एक नर्स ने लड़की को लाकर सुनैना को दिखाया, जिसे बड़े प्यार से उन्होंने पहले तो देखा और फिर बच्ची का माथा चूमकर अपने पति की ओर कुछ इशारा किया। राम अवतार जी ने पाँच सौ रुपये का नोट निकालकर नर्स को देते हुए कहा कि ये मेरी तरफ से आप सब लोगों को मिठाई खाने के लिए हैं। थोड़ी देर के बाद रितु को वार्ड में लाया गया।
और उसके पास बच्ची को भी लिटा दिया गया। सुनैना वहीं एक बेंच पर बैठकर कभी बच्चे को तो कभी रितु को देखती रही और उन्होंने राम अवतार जी को घर भेज दिया। करीब चार घंटे के बाद रितु को होश आया। उसने आंखें खोली तो देखा कि उसकी सास सुनैना उसके पास बैठी है और उनकी गोद में एक बच्चा है। सुनैना ने अपनी बहू से कहा कि लक्ष्मी आई है, ठीक तुम्हारी तरह। तुम भी शायद जब पैदा हुई होंगी तो ऐसी ही दिखती होंगी। सुनैना ने मुस्कुराते हुए कहा और रितु के माथे पर हाथ फेरने लगी। साध संगत जी, रितु को बड़ा अच्छा लग रहा था। तब रितु के मकान मालिक भी वहां आ गए और बोले, रितु, जब तुझे लेकर मैं यहाँ आ रहा था तब मेरी पत्नी की तुम्हारी मम्मी से बात हुई थी और उन्होंने कहा था वो जल्दी ही अस्पताल पहुंच रही हैं, पर अब तक ना तुम्हारी माँ आई है ना तुम्हारे पापा आए हैं। शाम हो गई थी। सुनैना ने कुछ नहीं खाया था, बल्कि चाय तक नहीं पी थी। रात भर वो बेड के पास स्टूल पर बैठी, कभी रितु का सर दबाती तो कभी बच्ची के रोने पर उसे उठाकर घूमती। इस तरह जिम्मेदारी को ढोते ढोते उनकी रात आंखों आंखों में ही कट गई। सुबह राम अवतार जी थर्मस में चाय लेकर आए और दोनों को कपों में डालकर चाय दी। फिर पत्नी की ओर देखते हुए कहा कि तुम अब घर जाओ, मैं यहाँ बैठता हूँ। कल से तुमने कुछ भी नहीं खाया, तुम्हारा खाना रसोई में कल से ज्यों का त्यों बना हुआ रखा है। घर जाओ और रितु के लिए खिचड़ी बनाकर लेती आना। तब तक मैं यहाँ पर बैठता हूँ। आज मैंने ऑफिस से छुट्टी ले ली है। साध संगत जी, सुनैना दोनों को बहुत सी हिदायतें देकर चली गई। राम अवतार जी वहीं बेंच पर बैठ गए। करीब एक घंटे के बाद कुछ सोचकर रितु से उन्होंने कहा, बेटा मैं जरा बाहर बैठता हूँ, कोई चीज़ चाहिए तो नर्स से कहलवा देना। और राम अवतार जी वार्ड से बाहर चले गए। अब रितु के पास वाले बेड पर भी एक स्त्री को ऑपरेशन से बच्चा हुआ था। उसकी देखभाल के लिए उसकी माँ वहीं पर बैठी हुई थी। जब राम अवतार जी वार्ड से बाहर चले गए तो वो औरत अपनी जगह से उठकर रितु के बेड के पास आ गई और पूछने लगी, तुम्हारे मम्मी पापा अच्छे स्वभाव के लगते हैं, खासकर तुम्हारी मम्मी तो बहुत ही अच्छी है, बेचारी रात भर तुम्हारी सेवा करती रही। रितु ने कहा, ये दोनों मेरे मम्मी पापा नहीं, मेरे सास ससुर हैं। उस औरत ने बड़ी ही हैरानी से रितु का मुंह देखा और कहा कि क्या? फिर उसने कहा कि क्या दुनिया में ऐसी भी सास होती है जो कल से बिना खाए पिए अपनी बहू की सेवा कर रही है? बेटा, तुम बहुत खुशनसीब हो जो तुम्हें ऐसे सास ससुर मिले हैं। पूरा वार्ड अब तक यही समझ रहा था कि ये तुम्हारे माँ पिताजी हैं। कोई सास अपनी बहू के लिए इतना कर सकती है, ये मैंने पहली बार देखा है। अगर हर सास तुम्हारी सास की तरह होगी तो कोई भी बहू जलकर नहीं मरेगी, कोई बहू गले में फंदा लगाकर नहीं मरेगी, कोई बहू जहर खाकर या गाड़ी के नीचे आकर अपनी जान नहीं देगी। मैं तो तुम्हें यही कहूँगी, कभी अपनी सास को तकलीफ मत देना, कभी उनसे कठोर बातें मत बोलना। और बेटा, सच्चे मन से उन बुढ़ापे में उनकी सेवा करोगी तो उनका आशीर्वाद तुम्हें मिलेगा।
अब रितु सोचने लगी कि उसकी खुद की माँ भी एक औरत है और उसकी सास भी, पर दोनों में कितना फ़र्क है। एक केवल शासन करना जानती है और दूसरी नम्रतापूर्वक अनुसरण। एक किसी के घर को तोड़ना चाहती है तो एक घर को बचाने के लिए खुद तकलीफ उठाती है। एक में दिखावा है, अभिमान है, तो दूसरी में गंभीरता, सहजता। पहली नारी है इसलिए सम्माननीय है, दूसरी सम्मान के साथ साथ श्रद्धा और प्रेम की पात्र भी है। एक केवल जननी है तो दूसरी माँ। रितु की आंखें छलक रही थी। आज संगत जी, राम अवतार जी की आवाज़ से रितु का ध्यान भंग हुआ कि बेटा चाय पी लो। रितु ने बड़े ध्यान से अपने ससुर की ओर देखा और सोचने लगी कि इस व्यक्ति ने आज तक मुझे बेटा के सिवा और किसी नाम से बात नहीं की, ना ही मुझे कभी गलत बोला। इन लोगों के साथ मैंने गलत करके बहुत अपराध किया है। साध संगत जी, करीब दस बजे रितु की सास सुनैना खिचड़ी और कुछ साफ सुथरे कपड़े लेकर आ गई और रितु को धीरे से बैठाकर चम्मच से अपने हाथ से खिचड़ी खिलाने लगी। आज रितु को खिचड़ी मोहन भोग की तरह लग रही थी। शाम के करीब चार बजे रितु के पापा और उसकी मम्मी दोनों वार्ड में आ गए। उस समय रितु की सास सुनैना रितु के बालों में कंघी कर रही थी। बेड की दूसरी तरफ एक खाली बेंच पर रितु के माँ पिताजी बैठ गए। दोनों को यहाँ आना ऐसा लग रहा था जैसे किसी पार्टी में आए हों। दोनों के कपड़ों से महंगे परफ्यूम की खुशबू आ रही थी और पूरा वार्ड उस खुशबू से महक रहा था। दोनों ने औपचारिकतावश हाथ जोड़कर सुनैना को नमस्कार किया और फिर उन दोनों से कोई बात नहीं की। एक थैले में कुछ सामान रखकर सुनैना ने उठते हुए कहा कि रितु, जितना मुझसे हो सका मैंने कर दिया। अब तुम्हारे मम्मी पापा आ गए हैं, अब मैं अपने घर जा रही हूँ। तुम भी एक सप्ताह के बाद अपने घर चली जाओगी। और हाँ, आज तक की दवाइयों का और अस्पताल के बिल का भुगतान हमने कर दिया, जिसकी सारी रसीदें तुम्हारे तकिए के नीचे रखी हैं। अखिलेश आएगा तो उसे मेरा आशीर्वाद कह देना। इतना कहकर सुनैना ने जैसे ही चलने के लिए कदम बढ़ाया, उन्हें लगा कि उनका आंचल कहीं फंस गया है। उन्होंने पीछे मुड़कर देखा तो रितु उनका आंचल पकड़े हुए थी और डबडबाई आंखों से अपनी सास को देख रही थी। सुनैना ने आंचल छुड़ाने की कोशिश की तो रितु धीरे से बोली कि माँ, क्या आप अपनी इस मूर्ख बेटी को माफ नहीं करोगी? सुनैना ने झट से रितु को गले से लगा लिया। उस समय उनकी आंखों में भी आंसू थे। उन्होंने रितु के माथे को सहलाते हुए कहा कि पागल, कहीं माँ भी अपनी बेटी से नाराज होती है और खुद को मूर्ख क्यों कहती है? अरे सैकड़ों लड़कियों में से चुनकर तुझे मैं अपने घर लाई थी, तो तू मूर्ख कैसे हो गई? तू मेरी बहू नहीं, मेरी बेटी है। सुनैना रोती जा रही थी और कहती जा रही थी, ज़्यादा नहीं रोते, अभी तुम्हारा शरीर कमज़ोर है, बहुत टाँके हैं जो कच्चे हैं, रोने से उन पर जोर पड़ता है और टूटने का डर रहता है।
ये कहते हुए वो अपने आंचल से उसके आंसुओं को पोंछने लगी। अचानक सुनैना का ध्यान दूसरी तरफ रितु के पापा गिरधारी प्रसाद और उनकी पत्नी रजनी की ओर गया। वो लोग कब के जा चुके थे। शायद रितु की माँ ने सोचा कि अब उनका यहाँ कोई काम नहीं, क्योंकि उनकी अब कोई भी विद्या रितु पर असर करने वाली नहीं थी। एक सप्ताह के बाद रितु के टांके कट चुके थे और उसे अस्पताल से छुट्टी की अनुमति मिल गई थी। अखिलेश भी वापस आ गया था। जब वो अपने कमरे पर गया तो उसको सारी बातों की जानकारी मिल गई। वो अपना सामान कमरे में रखकर सीधे ही अस्पताल चला गया। माँ को रितु के पास देखकर पहले तो उसे शर्म हुई, फिर अखिलेश के पांव आगे नहीं बढ़ पाए। लेकिन जब उसने रितु और अपनी माँ को मुस्कुराते हुए देखा तो अपनी माँ के पास जाकर उन्हें प्रणाम किया। अस्पताल से जिस दिन रितु को छुट्टी मिली तो उसने साफ कह दिया कि अब वो किराए के मकान में ना जाकर मम्मी के साथ सीधे अपने घर जाएगी। इसीलिए उसे लेकर सुनैना घर आ गई। अब उनके घर में खुशियां ही खुशियां थी। सभी के चेहरे मुस्कुराते हुए रहते थे। नन्ही सी जान के लिए सारे खिलौना बने हुए थे। रितु पर अब भी बहुत प्रतिबंध था, इसीलिए वो केवल अपने कमरे में लेटी रहती थी। घर का सारा काम सुनैना ही करती थी। सुनैना ने रितु के पास आकर कहा कि बेटा, मैं जरा बाजार जा रही हूँ और बाहर से ताला लगा देती हूँ ताकि तुझे बार बार उठना ना पड़े। और वो बाहर से ताला लगाकर चली गई। रितु अपने कमरे में आकर बेटी को दूध पिलाते हुए सो गई। अचानक उसकी आंख खुली तो देखा कि कमरे में ट्यूब लाइट जल रही है। वो धीरे से अपने कमरे से बाहर निकली तो देखा कि आंगन में चावल के घोल का अल्पना बना हुआ था और वहाँ बहुत से दीपक रखे हुए थे जिन्हें उसकी सास सुनैना जी बैठकर जला रही थी। दिवाली बीतने के बाद मम्मी जी दीपक जला रही हैं, इसका रहस्य उसे समझ नहीं आया। वो धीरे से अपनी सास के पास गई। रितु की पायल की आवाज़ से सुनैना का ध्यान दरवाजे की ओर गया तो उन्होंने देखा कि दरवाजे पर रितु खड़ी है। रितु ने हैरानी से पूछा कि माँ, दिवाली तो चली गई, फिर ये सब क्यों? सुनैना ने मुस्कुराते हुए कहा कि मेरे घर वर्षों के बाद मेरे बच्चे आए हैं तो मैं दिवाली तो अभी मनाऊंगी। मेरी बेटी दिवाली के बाद गई थी और दिवाली के बाद अपने साथ मेरी पोती भी लेकर आई है। इसी खुशी में मैंने आज दिवाली मनाई है। जाओ तुम भी अच्छी सी साड़ी पहन लो और बेटी, अपनी बेटी नुपुर को भी नए कपड़े पहना दो। मैंने तुम दोनों के लिए नए कपड़े अलमारी में रख दिए हैं। फिर हम एक साथ मिलकर दीपक जलाएंगे। रितु ये सुनकर बहुत खुश हुई। वो अलमारी से कपड़े लेकर नए कपड़े पहनने चली गई। रितु ने झुककर पहले सुनैना को प्रणाम किया, फिर उससे कहा कि माँ, आज मेरी बेटी नुपुर को यही आशीर्वाद दें कि इसमें आपके जैसे गुण आ जाएं और वो जिस घर में जाए उस घर को स्वर्ग बना दे। आंगन में रखी परात में जो ग्यारह दीपक जल रहे थे, आज उनकी लो ऋतु को बड़ी सुंदर लग रही थी। वो अपलक केवल जलते हुए दीपकों को देखती जा रही थी और वो जलते हुए दीपक उसे यूं लग रहे थे मानो उन दीपक की लो से उसका जीवन ही जगमगा गया हो। साध संगत जी, दीपावली का त्यौहार दीपों का त्यौहार है, तो इस दीपावली खुशियों के दीप जलाइएगा, अपनी ज़िंदगी में भी खुश रहिएगा और सभी को अपने आसपास भी खुश रखने की कोशिश कीजिएगा ताकि सभी का त्यौहार बहुत अच्छे से मनाया जा सके। फिर मुलाकात होगी नई साखी के साथ। आप सभी को एक बार फिर से दिवाली की बहुत बहुत शुभकामनाएं। खुश रहिए, सेवा सिमरन सत्संग कीजिए, सतगुरु माता जी के चरणों से जुड़े रहिए। हैप्पी दिवाली एंड Dhan nirankar ji.